हिमाचल प्रदेश के प्रवेश द्वार स्वारघाट के समीप हिमाचल सीमा में रिटायर्ड डीजीपी पंजाब सुमेर सिंह वो दो लोगों को हिमाचल प्रदेश के लिए अनुमति नहीं दी गई। हुआ यूं कि चंडीगढ़ नंबर की गाड़ी में सवार होकर पंजाब के रिटायर्ड डीजीपी सुमेध सिंह और उसके साथ दो अन्य व्यक्ति स्वारघाट के समीप बने हिमाचल बैरियर के पास हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करने के लिए आ पहुंचे, जहां पर उन्हें परमिशन को लेकर रोका गया। बता दें, स्वारघाट के पास लगे बैरियर पर बाहरी राज्य से आने जाने वाले लोगों का वहां पर स्वास्थ्य जांच व गाड़ियों की एंट्री के लिए रोका जाता है, लेकिन उनके पास हिमाचल प्रदेश के लिए आने का कोई भी पास नहीं था। उन्होंने बिलासपुर के जिला पुलिस अधीक्षक को पास के लिए अपील की, लेकिन हिमाचल प्रदेश ने मना कर दिया। ये लोग मोहाली से पंजाब से हिमाचल आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बिना पास के उन्हें स्वारघाट नाके पर तैनात पुलिसकर्मियों के द्वारा वापिस जाने को कहा गया, जिसको लेकर उन्हें वहां से वापस जाना पड़ा है।